लोकसभा चुनाव के नतीजे को लेकर पहले आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत और अब इंद्रेश कुमार का एक बयान सामने आया है। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ है सिविल लाइन जयपुर के विधायक सर गोपाल जी। सर, इस तरह के बयान चुनाव के नतीजे के बाद जिसमें bjp bjp नेताओं के लिए अहंकार की बात की जा रही है कि अहंकार में आ गए इसलिए उनकी सीटें कम हो गई, क्या आप भी इत्तेफाक रखते हैं?
देखिए, अहंकार का प्रभाव तो पड़ता ही है। अहंकार किन में आया है यह निश्चित रूप से देखने का विषय है, क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता भारत के इतिहास में एक bjp का व्यक्ति 10 लाख वोटों से ज्यादा से चुनाव जीत रहा है और एक व्यक्ति अगर कहीं हार रहा है तो इसका मतलब सामूहिक कारण तो नहीं है, वैयक्तिक कारण हो सकते हैं। तो अहंकार तो मनुष्य को नष्ट कर देता है। और जब ऐसा नेतृत्व देश के पास है जो विश्व नेतृत्व के काबिल है, जिनको देखने पर लगता है कि महाराणा प्रताप और छत्रपति शिवाजी महाराज हमारे बीच में हैं, जो चलते हैं तो सिंह की तरह से लगता है, ऐसे विशाल व्यापक विराट नेतृत्व के रहते हुए अहंकार का तत्व अगर कहीं है तो पराजित होकर रहेगा। और फिर पूजनीय मोहन राव भागवत जी जैसे आध्यात्मिक व्यक्तित्व, सांस्कृतिक नेतृत्वकर्ता, राष्ट्र के प्रमुख व्यक्तित्व इस बात की चिंता कर रहे हैं, इतना पर्याप्त है समस्या को दूर करने के लिए।
लेकिन आप तो खुद राम मंदिर आंदोलन से जुड़े हुए थे, कार सेवा में भी गए थे, फिर भी bjp को अयोध्या में ही जीत नहीं मिल पाई। इतना इसके पीछे खुद gopalsharma किसकी वजह, किसको वजह मानते हैं?
नहीं, अयोध्या में बहुमत
क्या पीएम नरेंद्र मोदी, क्या कोई और वजह?
नहीं, अयोध्या विधानसभा में बहुमत मिला है। लोकसभा क्षेत्र की जहां बात है ना, वहां पर दरअसल ये जो अपना क्षेत्र है, जो पहले फैजाबाद लोकसभा था, वहां की बहुत कई तरह की स्थितियां हैं, लेकिन वो स्थितियां बदल जाती हैं। कब बदलती हैं? जब राष्ट्र का सवाल सामने आकर के खड़ा हो जाए, जैसे राम मंदिर आंदोलन का हुआ। अभी तक जनता राम को और भाजपा को एक तरह से देखने के लिए तैयार नहीं दिखती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी भी इसी मत की रही है। अटल बिहारी वाजपेयी जी हमेशा कहते थे, बोले चुनाव राम भक्तों का काम है, राम का नाम तो भवसागर से पार उतरने के लिए लिया जाता है। तो अगर कहीं से भी ये बात आ रही है कि अहंकार का तत्व है, तो ये तो वो बात हुई ना कि हमारे शरीर के अंदर अगर कहीं पर कोई चीज़ ऐसी पनप रही है जो दूर होनी चाहिए, डॉक्टर को दिखाया जाना चाहिए, तो इसका तो स्वागत होना चाहिए।
स्वागत तो क्या उसका भी नहीं होना चाहिए जिसमें संघ की तरफ से एक तरह से चेतावनी दी गई है कि जो bjp संघ से जुड़े लोग हैं उन्हें प्राथमिकता दी जाए, जो नए आ रहे हैं उनको ज़्यादा प्राथमिकता देके उन्हें नज़रअंदाज करना शायद bjp के लिए भी नुकसानदायक साबित हो सकता है।
नहीं, संघ कभी ये नहीं कहता कि हमारे लोगों को प्राथमिकता दी जाए। उसका कारण है कि संघ राजनीति में नहीं है। संघ राजनीति के अंदर केवल इतनी ही रुचि रखता है, हालांकि मैं संघ का प्रवक्ता नहीं हूं, लेकिन वो इतनी ही रुचि रखता है कि देश की राजनीति सही दिशा में चले। और चूंकि खुद हमारे प्रमुख नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी को स्वयंसेवक के रूप में, प्रचारक के रूप में, कार्यकर्ता के रूप में, नेता के रूप में इतना पर्याप्त अनुभव है कि वो माननीय भागवत जी की भाषा भी समझते हैं और वो जानते हैं इस बात को कि उन्होंने चुनाव के पहले ही कहा है कि आने वाले पाँच साल बड़े फैसले करने का अध्याय होगा। तो बड़ा फैसला इतना बड़ा होना है जिसकी कल्पना अभी लोगों को नहीं है। हम लोग अखंड भारत की कल्पना कर रहे हैं जिसमें पीओके भी कभी हमारे बीच में आएगा, जिसको हम अपना हिस्सा मानते हैं। तो ऐसे में अहंकार क्यों हो?
नहीं, एमएलए साहब मेरे को एक चीज़ बता दीजिए, जैसा कि संघ ने भी एक इंडिकेशन दिया है कि जो पुराने कार्यकर्ता हैं उनको नज़रअंदाज ना करिए, क्या आपको भी लगता है कहीं ना कहीं पार्टी में कुछ जगह गलती हुई कि जो नए आए उनको ज़्यादा उन पर भरोसा कर लिया गया बनिस्बत जो पार्टी के आप जैसे ज़मीनी स्तर पर जुड़े हुए जो लोग हैं उनकी बजाय?
देखिए, मनुष्य का स्वभाव है, नया कपड़ा आता है तो पहले हम उसी को पहनते हैं, भले बनारसी साड़ी पचास हजार रुपए की घर में पड़ी हो, तो ये स्वभाव है। लेकिन इस स्वभाव के लिए हमारे नेतृत्वकर्ता नहीं है जवाबदेह। वो लोग हो सकते हैं कहीं ना कहीं जो लोग उन विचारों तक अभी तक नहीं पहुंच पाए होंगे जिन लोगों ने जान दे करके कश्मीर के लिए श्यामा प्रसाद जी ने इतिहास लिखा। नरेंद्र मोदी जी जब डॉक्टर जोशी जी के साथ में लाल चौक पर तिरंगा फहरा रहे थे तो मैं वहाँ था, गोले बरस रहे थे, गोलियां चल रही थी। डॉक्टर जोशी जी को दिल्ली के अंदर कांग्रेस की सरकार में दमकल के पानी से सिर पर बौछार की गई और वो मृत्यु के किनारे पहुंच गए थे। उनको बचाने वाले दो ही हाथ थे, वो थे नरेंद्र मोदी जी के हाथ।
बावजूद इसके फिर क्यों कांग्रेस या दूसरी पार्टी के लोगों को आप में इस तरह से शामिल किया जा रहा है कि वो आपकी विचारधारा से कहीं मेल ही नहीं खा रहे?
कहाँ कहाँ शामिल हो पा रहे हैं? जो शामिल होगा वो तो आत्मसात हो जाएगा। गंगा में पता नहीं कितनी नदियां आ जाती हैं, आत्मसात हो जाती हैं। भारत में आत्मसात हो गए, जो नहीं हो पा रहे हैं उनके लिए भी यही बात आती है कि आत्मसात होना चाहिए।
सिविल लाइन के bjp vidhayak gopal sharma साफ तौर पर कह रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है जिस बारे में लगातार कहा जा रहा है कि bjp के नेतृत्व में अहंकार आ गया है। पार्टी में जो आ रहा है उसको आत्मसात करना ही होगा, साथ चलना ही होगा पार्टी की विचारधारा के। कैमरामैन विक्रम सिंह भाटी के साथ श्रीवत्सन, जयपुर News24.